नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के चैनल ग्रीन ट्रेडर में। रिलायंस के रिजल्ट आए हैं भाई, और रिजल्ट के बाद काफ़ी सारे मैसेज भी आए मुझे कि रिलायंस में क्या करना है, बाय करना है, सेल करना है, तो उसको जानने की कोशिश करेंगे। वीडियो उसी के लिए है कि रिलायंस हमको कहाँ पे ब्रेकआउट दे सकता है और कहाँ पे ब्रेकडाउन दे सकता है। ठीक है दोस्तों, रिजल्ट चाहे जैसे मर्जी आए हो, ऑपरेटर चलाएगा उधर ही जिस तरफ उसके अगेंस्ट जहाँ पे जनता ज्यादा बैठी होगी। विप्रो के भी तो रिजल्ट खराब आए थे, तो क्या विप्रो गिरा? नहीं गिरा, क्योंकि विप्रो पहले ही बहुत ठुक चुका है। ठीक है, तो ऐसे ही रिलायंस में होगा, जिधर जनता बैठेगी उसके ऊपर अपोजिट चलेगा। अब अपोजिट चलेगा, तेजी हुई तो रिजल्ट अच्छे कह दिए जाएंगे, अगर मंदी हुई तो बोल दिया जाएगा बाजार के लिए रिजल्ट अच्छे नहीं है। आपको देखना है कि आपको ट्रेड कहाँ पे लेना है, ये है जानने वाली, देखने वाली चीज। ठीक है, तो ये पुराना याद होगा दोस्तों आपको, एक बॉक्स मैंने बनाया था और बताया था कि इसके ऊपर निकलेगा तो इतना ही टारगेट इसको ऊपर देना चाहिए, इसके नीचे निकलेगा तो इतना ही टारगेट इसको नीचे की तरफ देना चाहिए। बट हुआ क्या, वो गवर्नमेंट ने जो क्या कहते हैं टैक्स जो लगाए थे वो सब हटाए, कौन से टैक्स थे वो, और फिर उसके अगले दिन ही ये हुआ गैप अप यहाँ पे, और उसके बाद से है ये एक रेंज में, ये आपको दिख रहा होगा। तो यहाँ पे आप इसको ट्रेड लेने के लिए एक बहुत बढ़िया तरीके से ये लाइन ड्रॉ कर सकते हैं और बिंदास इसी के बेस पे, ठीक है, इसी के बेस पे आप इसको ट्रेड करिए, ये वाली लाइन, ठीक है, ये ट्रेंड लाइन ड्रॉ करिए और बस अब ये आपको लग जाएगा पता कि आपको करना क्या है। तो मंडे को ठीक, बस तो 2515 इस लेवल के ऊपर रिलायंस रहता है, आप बाय करेंगे। टारगेट है आपका पहला 2540, दूसरा है 2560 और तीसरा है 2600। सिर्फ और सिर्फ मैं एक से लेकर 2 दिन की बात कर रहा हूं, मंडे या ट्यूसडे। ठीक है, ये जो पैटर्न यहाँ बन रहा है इसका ब्रेकआउट आ जाएगा अगर ये 2515 के ऊपर ट्रेड करेगा। 2515 के ऊपर आप बाय करिए, पहला टारगेट है आपका 2540, ये जो ओपनिंग हुई थी 2540, दूसरा टारगेट 2560, तीसरा टारगेट 2600। और ये पैटर्न अगर ब्रेक होता है, ये ट्रेंड लाइन जो यहाँ पे अब लाल रंग की आपको दिख रही है, ये अगर नीचे की तरफ जाती है तो पहला टारगेट आपका है, ध्यान दीजिएगा, इसका ब्रेकडाउन हो जाएगा 2490 के नीचे, 2490 के नीचे। तो जब 2515 पे आप बाई करेंगे तो आपको एसएल लगाना है 2500, और 2490 के नीचे जब आप सेल की गाड़ी में बैठेंगे तब भी आपका एसएल क्या लगेगा, 2500, 2500 का। 2490 के नीचे सेल करिए, पहला टारगेट है आपका 2480, दूसरा टारगेट है आपका 2465। 2465 अगर ब्रेक होता है तो एक गैप फिल हो जाएगा जो कि इसको लेके आएगा 2440।
2440 पे अपनी गाड़ी को थाम लीजिएगा, रोक लीजिएगा नीचे की तरफ। और क्यों? क्योंकि होगा क्या, 2440 पे आने के बाद ये दोबारा से इस बॉक्स में घुसने की चेष्टा करेगा, ये जो बॉक्स है, ठीक है। फिर हमें देखना है क्या क्लोजिंग 2440 के अंदर आती है। अगर क्लोजिंग 2440 के अंदर आती है तो फिर मान के चलिए इसका जो निचला स्तर है, जो नीचे वाली जो बॉक्स की सपोर्ट लाइन है 2380, रिलायंस फिर वहां के लिए जा रहा है। तो कुल मिला के बात है, रिजल्ट अच्छे हैं, रिजल्ट चाहे खराब है, चाहे रिजल्ट इन लाइन है, स्टॉक वहां मूव करेगा जिधर जनता बैठी है उसके अगेंस्ट, उसकी उल्टी दिशा में। तो आपको अगर तेजी करनी है तो वो 2515 के ऊपर ही करिएगा, अगर आपको सेलिंग करनी है तो वो 2490 के ही नीचे करिएगा। तो टारगेट क्या होने चाहिए, ट्रेल कैसे करना है, वो मैंने आपको अच्छे से बता दिया है। ऊपर की तरफ 2600 तक जाने का दम रखता है 2 दिन के अंदर, नीचे की तरफ आया तो 2380 तक आने का दम रखता है 2 दिन के अंदर। ठीक है दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो, समझ में आई हो, लॉजिक ठीक ठाक पता लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और खुश रहिए। Thank you very much.